सभी लोग हाथ जोड़ लीजिए। जय बोलिए महावीर भगवान की जय। बोलिए अनंता अनंत सिद्ध परमेष्ठी भगवानों की जय। बोलिए आचार्य भगवान श्री शुभ चंद्र जी महाराज की जय। बोलिए पांडव पुराण नामक ग्रंथ की जय। बोलिए युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन इत्यादि मोक्षगामी महापुरुषों की जय। बोलिए महाभारत के प्रसंग की। इस ग्रंथ के अनुवादकर्ता पंडित नंदलाल जी जैन विशारद जी की। इस युग के प्रथमाचार्य श्री चारित्र चक्रवर्ती आचार्य भगवान श्री शांति सागर जी महान मुनिराज की। वर्तमान युग के शासन नायक महावीर भगवान की। सभी को सादर जय जैन, जयदु जड़ंतो। बंधुओं, हम सभी लोग नित्य प्रति नियम से पिछले कई दिनों से पांडव पुराण नामक इस धर्म ग्रंथ का स्वाध्याय कर रहे हैं। आप सभी के ज्ञान में भी वृद्धि हो रही है। महापुरुषों को चरित्र को श्रवण करने से पुण्य का सृजन भी हो रहा है। सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान भी प्राप्त हो रहा है एवं वैराग्य भावना भी प्रवृत्त हो रही है। यही भावना एक दिन हम सबके लिए भवों का नाश करने वाली हो जाए, ऐसे विचारों के साथ हम सभी कभी ना कभी अपने योग्यता के अनुसार सम्यक चारित्र को ग्रहण करें। यही यहाँ पर स्वाध्याय का मुख्य लक्ष्य है। आप सभी अपने लक्ष्य में एक न एक दिन अवश्य आगे बढ़ें, ऐसी हम सबकी भावना है। अब तक के स्वाध्याय में, इस पाण्डव पुराण में हमने देखा कि किस प्रकार से जब कोई भी जीव, चाहे वर्तमान के भव में या पूर्व भव में, हिंसा आदि पांच पापों से निवृत्त होकर के प्राणी मात्र की रक्षा के लिए कोई भी कार्य करता है, तो उस व्यक्ति को वर्तमान के जीवन में भी और भविष्य की पर्यायों में भी कभी भी किसी भी प्रकार के दुख की अनुभूति नहीं होती है। अगर कोई संकट, विपत्ति, आकुलता, व्याकुलता, दुख अकस्मात आता भी है तो वह उसके पूर्व भव के किए हुए कुछ अच्छे कार्यों के कारण से शीघ्र ही टल जाता है। इसी प्रकार का प्रसंग हमने कल के अध्याय में देखा कि किस प्रकार से उस सुलोचना ने अपनी सहेली को मरते मरते णमोकार मंत्र सुनाया। देखिए कितना बड़ा उपकार किया। हॉस्पिटल ले जाना एक अलग प्रसंग है कि अगर मान लीजिए कोई घायल हो गया, कोई बीमार हो गया, उसका उपचार करा दिया, हॉस्पिटल ले गए, वह भी करना चाहिए। परंतु जब यदि चारों प्रकार से आप असमर्थ हैं कि अब ये जीव बच नहीं सकता, तो अंत में क्या विकल्प है? एकमात्र जैन धर्म समाधि की बात किया करता है, संलेखना की बात किया करता है, संथारा की बात किया करता है। बाकी सब जगह क्या माना जाता है कि ये जीव मर गया, बस यहीं तक इसकी सीमा थी, अब दोबारा कभी भी जन्म नहीं लेगा। लेगा भी तो दोबारा कई लोग कई धर्मों में माना जाता है फिर से मनुष्य बन जाएगा। कई धर्मों में है कि अब कभी दोबारा इसका जन्म किसी भी पर्याय में, किसी भी योनि में नहीं होगा। कई जन्म कई धर्मों में है कि वह मृत्यु के बाद सब की सब मोक्ष चले ही जाते हैं, परम धाम चले ही जाते हैं। अलग अलग मान्यताएं हैं।
परंतु एकमात्र सच्चा धर्म अरिहंत भगवान द्वारा उपदिष्ट धर्म क्या कहता है कि यदि जो जीव मृत्यु को प्राप्त कर रहा है उस समय उसने अपनी कषायों में निम्नता कर ली, सभी जीवों से मन वचन काय से क्षमा मांग ली और जिनके प्रति भी कोई द्वेष किया है, दुर्भावना की है, कष्ट दिया है, उनको उनसे क्षमा मांग ली और बाकी को क्षमा कर भी दिया जिन्होंने उनके प्रति किया है। और इसके साथ ही समस्त प्रकार से, चारों प्रकार से आहार, जल इत्यादि का त्याग कर दिया, समस्त प्रकार से मोह का, राग का, द्वेष का त्याग कर दिया, शरीर की पुनः जीवन प्राप्त करने की, सुखों की कोई भी इच्छा नहीं करी। अरिहंतों को ध्यान करते हुए, सिद्धों को ध्यान करते हुए, आचार्य महाराज, उपाध्याय, सर्व साधुओं को नमन करते हुए, ध्यान करते हुए देह का त्याग करता है, तो भविष्य की पर्यायों में वह जीव अवश्य ही सम्यक दर्शन के साथ उच्च गति को प्राप्त करता है। स्वर्ग में भी जा सकता है, विदेह क्षेत्र का मनुष्य भी बन सकता है, भोग भूमि में भी जन्म ले सकता है। थोड़ा सा पुण्य कम रहा तो भवनत्रिक देवों में भी जा सकता है। और यदि किसी जीव ने मरते समय समाधि दिगंबर साधु की पर्याय में ग्रहण की और योग्य काल, योग्य क्षेत्र, योग्य शरीर की अवस्था और सर्वोत्कृष्ट ध्यान की परम अवस्था रही, तो उसी भव से उसे मुक्ति भी प्राप्त हो सकती है, मोक्ष भी मिल सकता है। अभी व्यवहार में कह देते हैं जो भी मृत्यु को प्राप्त कर गया, मुक्ति धाम चला गया, मुक्ति हो गई, परंतु वह देह से तो मुक्ति हो गई है, वर्तमान की पर्याय से तो मुक्ति हो गई है, परंतु परमानेंट हमेशा हमेशा के लिए मुक्ति नहीं हुई है। एक देह से यह आत्मा निकल करके दूसरी देह में प्रवेश कर जाती है।
जैसे एक जेल से एक कैदी निकला और दूसरी जेल में बंद हो गया, है ना। बच्चों को लगता है ना कई बार कि भाई शादी हो जाएगी, बड़े हो गए हैं तो ये यहाँ घर का टेंशन छूटेगी, ये जेल है घर की। जब छोटे हैं, जब तक शादी नहीं हुई, ये घर, घर जेल लगती है। उन्हें लगता है इस जेल से निकलेंगे तो मुक्त होकर के आज़ादी से घूमेंगे, और तुरंत क्या होता है, रोहिता जी शादी हो जाती है। तो एक जेल से निकल कर के जीव दूसरी जेल में पहुंच जाता है। एक नौकरी करता है एक जगह, लगता है कि यहाँ बहुत परेशान हो गया है तो बिल्कुल कैद के समान है, बहुत परेशान रहता हूँ, जेल है, कुछ नहीं कर पाता अपना। यहाँ से निकलता है दूसरी जगह जाता है तो दूसरी बड़ी जेल मिलती है। तो ये चक्र कभी समाप्त नहीं होगा जब तक कि जीव को मुक्ति मोक्ष प्राप्त नहीं होगा। एक पर्याय से निकलता है दूसरी पर्याय में चला जाता है। हमने एक बार 15 अगस्त पे एक कविता लिखी थी, कभी सुनाएंगे आपको। उसका सार यह है कि यह जो जीव है इस देह रूपी जेल के अंदर बंद है। जो हमारा शरीर है ये कारागार के समान है। आत्मा है जो अलग-अलग जेलों में जा रही है। हमें लगता है कि हम इस घर में परेशान हैं, इस कार्यालय में परेशान हैं, इस व्यापार में परेशान हैं, इस काम में परेशान हैं। शरीर की अपेक्षा से हम ऐसा सोचते हैं, परंतु उस आत्मा से पूछिए जो इस शरीर के अंदर है, जिस दिन से पैदा हुए हो, गर्भ में आए हो, और जब तक मरोगे वह आत्मा इसी के अंदर कैद है। निकाल सकते हो उसको बाहर कि निकाल करके बगल में बिठा लें थोड़ी देर के लिए, हैं, ये घूम फिर के आ जाए देख करके। वह आत्मा इस शरीर रूपी जेल के अंदर बंद है। जितनी आयु है तब तक रहेगी। कब निकलेगी वह आत्मा? जब मर जाओगे, आयु पूरी हो जाएगी। मरण भी किस दृष्टि से? केवल व्यवहारिक इस शरीर की दृष्टि से है। और लगेगा कि मुक्ति मिल गई, रोगों से छुट्टी मिल गई, बुढ़ापे से छुट्टी मिल गई, रुपए पैसे की तंगी चल रही थी उससे छुट्टी मिल गई मरते ही। बच्चे परेशान कर रहे हैं, अड़ोसी पड़ोसी परेशान कर रहे हैं, समाज परेशान कर रहा है, सरकार परेशान कर रहे हैं, पत्नी परेशान कर रही है, पति परेशान कर रहा है, इससे अच्छा तो मर जाते हैं।
तो मरेगा क्या? शरीर मरेगा। एक कारागार से यह आत्मा निकलेगी और एक सेकंड के असंख्यातवें भाग में दूसरे कारागार में, दूसरी जेल में जाकर के कैद हो जाएगी। उदाहरण भी आता है, आसमान से गिरे खजूर पे अटक गए। क्यों आता है उदाहरण? कि खजूर का पेड़ जो होता है ना, बड़ा लंबा होता है, सुपारी का पेड़ होता है बहुत लंबा, खजूर का पेड़ होता है, तो उसमें फंस जाती है चीज, निकल नहीं पाती है, कांटे होते हैं काफी पत्ते। एक मुसीबत समाप्त हुई, उस समय कितनी देर का सुख कि जितनी देर आसमान से बस गिर रहे हैं उतना सुख कि वाह आजाद हो गए, यहां से निकले, पिंड छूटा। और जैसे ही वह पिंड छूटा, जैसे ही आजाद हुए, क्षणिक सुख, और इतनी देर में दूसरे और बुरी तरह के झाड़ में अटक करके रह गए। इससे अच्छा तो आसमान में, फिर सोच रहे हैं इससे अच्छा तो वहां घूम रहे थे, थोड़ा बहुत तो आज़ादी थी, यहाँ तो फंस गए, खजूर पे अटक गए, अब तो हिल भी नहीं पा रहे। तो ऐसे ही यहाँ पर कल के अध्याय में आपको बताया गया है कि इस देह से परमानेंट मुक्ति चाहिए, हमेशा हमेशा के लिए। क्षायिक, एक क्षणिक है और एक क्षायिक, हमेशा हमेशा के लिए। क्षणिक माने बहुत थोड़े समय के लिए, कुछ सेकंड के लिए बस शांति मिलती है और फिर अशांति ही अशांति है। तो जो लोग इस गंभीर समस्या को जान लेते हैं, उनके मन में वैराग्य की उत्पत्ति उसी क्षण हो जाती है और वह बस सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान के साथ में सम्यक चारित्र को शीघ्र अतिशीघ्र प्राप्त करने के लिए उपक्रम प्रारंभ कर देते हैं कि अब बस यही मार्ग है, किस प्रकार से हमेशा हमेशा के लिए इस संसार रूपी चक्र से निकलने का प्रयास किया जाना चाहिए। और यदि संसार से किसी कारण से उस भव में नहीं भी निकल पा रहे हैं तो कम से कम उस मार्ग पर आगे बढ़ जाना चाहिए। तो उस मार्ग पे बढ़ने का ही एक उपाय है संलेखना समाधि। मृत्यु के समय में समस्त प्रकार के परिग्रहों को, कषायों को त्याग कर, सभी प्रकार से मोह का त्याग कर, शरीर आदि का ममत्व त्याग कर और शरीर और इंद्रियों से जुड़े हुए सभी भोग विलास के साधनों को त्याग कर मृत्यु को भी महोत्सव बनाना है, उसे कहते हैं संलेखना। ऐसी ही संलेखना कल के अध्याय में सुलोचना ने अपनी मित्र किसको दिलवाई? विंध्यश्री, जो उसके यहां रहने के लिए कुछ दिन के लिए आई थी। विंध्यश्री को जब वह बचा नहीं सकी, सांप ने उसको काट लिया उस बसंत तिलक नामक उद्यान में, तो उसको कुछ समझ में नहीं आया, तो उसने क्या किया, उसको लगातार णमोकार मंत्र ही सुनाती रही और अपनी मित्र को भी कहा कि तुम भी णमोकार मंत्र का ध्यान करो। धीरे धीरे वह मर रही है, जहर का असर उसके ऊपर हो रहा है, चेतना जा रही है, परंतु भगवानों को याद कर रही है, भीख नहीं मांग रही है कि मुझे बचा लो, मुझे जिंदा कर दो, अभी बहुत सारा काम करने को बचा है, अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई है, अभी तो बच्चे भी नहीं हुए हैं, अभी तो मैंने कुछ सुख देखे भी नहीं हैं। ऐसे रो नहीं रही है, सम्यक दृष्टि है, मालूम है कि ये सब तो अनादिकाल से कितनी कितनी बार पूर्व में भी प्राप्त कर चुके हैं, बहुत मकान बना चुके हो, बहुत गाड़ियां खरीद चुके हो, बहुत शादियां कर चुके हो, बहुत बच्चे भी कर चुके हो, बहुत बार दादा भी बन चुके हो, पोते भी बन चुके हो, नाना भी बन चुके हो, अनेकों अनेकों बार हर पर्याय में, कभी मनुष्य की, कभी तिर्यंच की, कभी नारकी की, कभी देव की भी, सारी पर्यायों में असंख्यात बार, अनंत बार जन्म मरण कर चुके हैं, परंतु एक काम बस एक बार भी नहीं हुआ है। कौन सा काम? सिद्ध नहीं बने। सिद्ध बन जाते तो यहां पर बैठ करके कहानियां कथाएं नहीं सुन रहे होते, क्योंकि जो सिद्ध बन गए, जो मोक्ष प्राप्त कर गए, वह पुनः इस संसार में दोबारा किसी भी कारण से नहीं आया करते। चाहे मुनि भी कोई है, आचार्य भी कोई है, वे भी इस जीवन में आए हैं तो मोक्ष अगर जाएंगे तो पहली बार ही जाएंगे। एक बार मोक्ष चले गए, एक बार भगवान बन गए, तो दोबारा से अवतार नहीं होता है। देव तो जन्म ले सकते हैं, परंतु सिद्ध भगवान दोबारा से जन्म नहीं ले सकते।
तो इस प्रसंग से हमने यही सीखा कि कभी भी आपके जीवन में कोई भी संकट इत्यादि आए तो अगर कोई दूसरा आपकी समाधि कराने के लिए नहीं भी है तब भी आप स्वयं ले लें। और अगर कोई दूसरा, चाहे त्रियंच गति का जीव है, पक्षी है छोटा से छोटा, कबूतर है, चिड़िया है, खरगोश है, हाथी है, घोड़ा है, गाय है, कुत्ता है, बकरा है, कोई सा भी जीव है, उसको अवश्य ही यदि वह मरण उसका सन्निकट है तो उसको अवश्य आप प्रयास करें णमोकार मंत्र की महिमा उसको सुनाएं। उसने जीवन में जो भी पाप इत्यादि भूलवश गलती से कर लिए हैं उनका दोषों का प्रत्याख्यान कराए, प्रतिक्रमण कराए, उससे क्षमादान कराए और उसको क्षमा करे। तो अवश्य ही वह जीव यदि भावों के साथ कुछ भी शब्दों को जाति स्मरण के कारण से या अन्य कारण से श्रवण कर लेगा तो उसकी बहुत अच्छी गति प्राप्त होने की प्रबल संभावना है। और भविष्य में क्या पता वही जीव आकर के आपको भी संबोधन करने के लिए आ जाए। जैसे कि यहाँ पर उस विंध्यश्री का जीव गंगा नदी की देवी बन के उत्पन्न हो गया है और संकट के समय सुलोचना के पास आया है। उसके लिए विश्राम करने के लिए एक बहुत बड़ा महल बनाया है। काली देवी के द्वारा उनके हाथी के ऊपर जो कष्ट दिया जा रहा था उससे भी मुक्त उस गंगा देवी ने कराया है। खूब आदर सम्मान किया। और ऐसे प्रसंग से जो अन्य जन हैं जो ये सब घटनाक्रम देख रहे हैं उनका भी सम्यक दर्शन स्वयं साक्षात देवी को देख करके बहुत प्रगाढ़ हो रहा है। उनकी भी श्रद्धा अरिहंत भगवान के धर्म के प्रति बहुत तीव्र हो रही है। इस प्रकार से रात्रि में उस महल में जय कुमार और सुलोचना और इत्यादि सभी लोगों ने विश्राम किया और प्रातःकाल ही वहां से महल को त्याग करके हस्तिनापुर की ओर प्रस्थान किया।
इस प्रकार से कल का स्वाध्याय थोड़ा सा बहुत इंटरेस्टिंग था, तो आपको प्रेरणा है, हम सबके लिए प्रेरणा है, इसलिए इसको इतना विस्तार से हमने यहाँ पर पुनः उल्लेखित किया कि कभी भी ऐसी घटना आ जाए, आपके पास खोने के लिए कुछ नहीं है। किसी की समाधि कराने में क्या जा रहा है? कोई भी आपका रिश्तेदार हो, मनुष्य पर्याय का जीव हो, आपका स्वयं का पुत्र पुत्री, भाई बंधुजन, पत्नी, पिता, माता, कोई भी परिवारी जन भी क्यों ना हो, तब भी कोशिश प्रयास यही करना कि मोह को त्याग करके उनका समाधि मरण अच्छे से हो जाए। यदि संभव हो तो वे जीव सम्यक चारित्र को, दीक्षा को, दिगंबर दीक्षा को धारण कर लें। स्त्री है तो छुल्लिका, आर्यका इत्यादि बन जाए, पुरुष है तो छुल्लक, ऐलक या मुनि महाराज बन जाए। यह सब संभव नहीं है तो कुछ भी एक देश व्रत, अणुव्रत इत्यादि कुछ भी ले ले, वह भी नहीं ले सकता। तो जैसे भगवान महावीर के जीव ने कौए के मांस का त्याग किया था पिछले भव में, सारा मांस खाता था, किसका त्याग किया था? केवल कौए का मांस नहीं खाऊंगा, एक मांस। उसके फल से छोटा सा नियम धीरे धीरे करके उसके कहां ले गया, आज उनको भगवान महावीर बना दिया, जगत पूज्य चौबीसवें तीर्थंकर, वर्तमान शासन नायक। ऐसा छोटा सा नियम भी आप उसको किसी को भी दिला सकते हैं। आज का स्वाध्याय आगे बढ़ाएंगे प्रतिदिन की भांति। उसे श्रवण करने से पूर्व हम सभी लोग मंगलाचरण करेंगे, ध्यान से बैठेंगे सभी। मंगलम भगवान वीरो, मंगलम गौतमो गड़ी, मंगलम कुंद कुंदाध्यो, जैन धर्मोस्तु मंगलम। सर्वमंगल्य मांगल्यम सर्वकल्याणकारकम, प्रधानम सर्वधर्माणां जैनम जयतु शासनम, जैनम जयतु शासनम, जैनम जयतु शासनम। सर्वे श्रोतारः सावधानतया शृण्वन्तु। सभी श्रोतागण सावधान होकर के सुनेंगे। एक दिन जय कुमार ने अपने महल के ऊपर से एक कपोत युगल को ध्यान से देखा। किसे देखा? कपोत। कपोत माने कौआ, कबूतर, कबूतर या कौआ, कपोत।
पहले के अध्याय में कल तक आपने पढ़ा था कि सुलोचना ने एक लाइन आई थी छोटी सी, इतने सारे सैकड़ों बड़े बड़े वीर प्रतापी शूरवीरी राजा उसके स्वयंवर में आए हैं, स्वयं चक्रवर्ती का पुत्र अर्क कीर्ति भी आया है, परंतु एक साधारण से सेनापति के गले में सुलोचना ने वरमाला डाल दी। वहां पर एक शब्द आया था, पूर्व भव के कुछ राग मोह के कारण से डाल दी। ध्यान है, उसे नहीं मालूम कौन है क्या है। अचानक से राह चलते कोई स्त्री आपको पसंद आ जाती है, स्त्री को कोई पुरुष पसंद आ जाता है, अच्छे अच्छे बड़े बड़े रिश्ते छोड़ करके लगता है इसमें कुछ बात है, विवाह करेंगे तो इससे करेंगे। और फिर अचानक से प्रसंग आता है, कुछ ना कुछ निमित्त बन जाता है और कुछ समय बाद उससे विवाह हो भी जाता है। बहुत बार ऐसा बहुत लोगों के साथ हो जाता है, तो कुछ पता नहीं होता कि क्यों हुआ। भाई ठीक है, डायलॉग है, सात भवों से संबंध चला आ रहा होगा, कुछ रहा होगा, इस प्रकार से कुछ ना कुछ ऐसा सोच लेते हैं। परंतु यहां पर भी यही उल्लेख था कि कुछ चाहे पर्याय बदल करके कुछ भी हो गई हो। हो सकता है पिछले भव में हमने कई बार बोला है कि कोई जीव त्रियंच पर्याय में होगा, वो सुअर था, आप उसकी सुअर ही थे। अगर वो अगले पर्याय में गधा बन जाएगा तो आप उसकी गधी बन जाओगे, वो कुत्ता बन जाएगा तो कुतिया बन जाओगे, कबूतर बन जाएगा तो कबूतरी बन जाओगे। अब देखते हैं यहां पर आज क्या घटना आने वाली है। बहुत ही रोचक प्रसंग आ रहा है। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जय कुमार ने एक दिन जब वह शादी करके हस्तिनापुर में आ गया, सुख के साथ सुलोचना के साथ जीवन यापन करने लगा, तो अपने महल के ऊपर, महल है वहां पर ऊपर देखा छज्जे पे बैठे रहते हैं ना कबूतर, टंकी के पास कहीं ना कहीं ऊपर बैठे रहते हैं छज्जों पे, बालकनी में। एक कपोत युगल को ध्यान से देखा, खाली बैठा था, जैसे बैठे ना दो कबूतर, यहां पर भी दिखाओ भैया जी, युगल बैठे हैं, देखो यहां पर भी बैठे हैं, एक कपोत युगल। यहां प्रसंग आया और यहीं पे दिख गए आपको, बिल्कुल लाइव है, दिख रहे हैं कैमरे, कैमरे वाले भैया जी को भी दिख रहे हैं, हैं देखो। ऐसे ही जय कुमार जी, मान लीजिए आप में से कोई बैठे हैं और अचानक से एक कबूतर का युगल देख लिया, एवं उसको देखते ही चिल्ला उठा। इधर देखा और जोर से चिल्लाया, मेरी प्रभावती कहाँ है? बस जोर से चिल्लाया, क्या चिल्लाया? मेरी प्रभावती कहाँ है? अब उसकी पत्नी से लड़ाई हो जाएगी, शादी तो सुलोचना से करी है और नाम प्रभावती का ले रहे हैं। बहुत बार होता है ना, दो चार चार चक्कर होते हैं क्या मैडम, चार पांच चक्कर चलाते हैं जो लोग, बड़ी दिक्कत आ जाती है। रह किसी के साथ रहे, नाम किसी का बुला देते हैं, फिर उसके बाद घर में युद्ध हो जाता है। तो अब सुलोचना आके लड़ेगी कि प्रभावती कौन है, हैं? क्या चिल्लाया? पत्नी का नाम क्या है? सुलोचना। कबूतर को देख के किसे बोल रहा है? मेरी प्रभावती कहाँ है? इतना कहकर वह मूर्छित हो गया, बेहोश हो गया। बहुत जल्दी जल्दी बेहोश हो जाता है। कहने को इतना बड़ा सेनापति है तक चक्रवर्ती का। पहले मेरी सुलोचना कहाँ है, जब गंगा नदी के तट पे आया था तब मूर्छित हो गया था। फिर वो देव आया नाग कुमार उसको बचाने के लिए कि भाई सब ठीक है, यहीं तो बैठी है तेरी पत्नी, क्यों परेशान हो रहा है? बहुत मोही जीव है, है? खतरनाक होता है मोह। इंसान को आप कितने भी बाणों से नहीं मार सकते, मोह से खत्म कर सकते हो। मेरी प्रभावती कहाँ है ये बोला, और यह कहते ही वह मूर्छित हो गया। तत्पश्चात उसके पास ही कौन पहले से बैठी थी? सुलोचना भी बैठी हुई थी, महल की छत पे बैठे थे, धूप सेक रहे थे। तत्पश्चात सुलोचना ने भी उसी कपोत युगल को देख करके कहा, सुलोचना भी देखा एकदम, जैसे हमने भी देखा तो आपने देखा दोनों कबूतर को, ऐसे ही पहले जयकुमार ने देखा और चिल्लाया मेरी प्रभावती कहाँ है, और टाएं बेहोश। सुलोचना ने भी देखा उन कबूतर को, सुलोचना ने भी उसी कपोत युगल को देख करके कहा, हा मेरे रतिवर कहाँ हैं। उसने किसको कहा? दोनों का ही चक्कर चल रहा है देखो, इसे लड़ाई नहीं होगी। अगर एक ही का चल रहा होता क्यों तो लड़ाई हो जाती कि प्रभावती कौन है। उसने भी कह दिया अच्छा तुम्हारी प्रभावती है तो मेरे भी रतिवर के साथ हैं, चिंता मत करो। सुलोचना ने क्या बोला जोर से, मेरे रतिवर कहाँ हैं। और इतना कहकर वह भी अचेत हो गई, दोनों ही बेहोश हो गए। अब ठीक कौन करेगा भाई?
तो क्या समझ में आया? जय कुमार ने क्या नाम लिया था? प्रभावती, लड़की का नाम लिया था। सुलोचना ने किसका नाम लिया? रतिवर, यानी लड़के का नाम लिया। और दोनों ही छत पे बेहोश हो गए। एक राजा है इतना बड़ा और एक रानी है। यह घटना सुनकर समस्त परिजन इकट्ठे हो गए। देखा बहुत देर हो गई, राजा राजा दोनों आए नहीं है, राजा रानी गए, देखा तो दोनों बेहोश पड़े हैं, समझ में नहीं आया क्या मामला है। तो सारे परिवार के जन रिश्तेदार सब इकट्ठे हो गए एवं चंदन आदि के शीतलो उपचार के द्वारा उनकी मूर्छा का निवारण हुआ। चंदन वंदन लगाया, ठंडा वंडा पानी डाला, खूब उनका हाथ पैर घिसे, दबाए, है ना, जो भी उस समय वैद्य वगैरह बुलाए, और बड़ी मुश्किल से दोनों की मूर्छा का निवारण कर पाए। जिस तरह रत्नों की प्रभा से अंधकार का नाश होता है, उसी प्रकार जब वे दोनों सचेत हुए तब उन्हें भी अपने कुटुंबी जनों को चिंतित देखकर महान आश्चर्य हुआ। क्या समझे कि जैसे कोई नींद से जागता है ना, सपने में देख रहा है, हवा में उड़ रहा हूँ, राजमहल में बैठा, एकदम झटके से मम्मी ने उठा दिया, अरे कहाँ गया है, ये कौन सा पलंग है, मैं तो स्वर्ग में घूम रहा था, है ये क्या चक्कर है। तो ऐसे ही बेहोशी से कोई निकलता है तो चारों तरफ देखता है कि मैं कहाँ हूँ, कौन हूँ, अरे तुम कौन हो, क्या कर रहे हो भाई। ऐसी उन दोनों का हाल हुआ जैसे रत्नों की प्रभा से अंधकार का नाश होता है। जैसे कोई दीपक जलता है, रत्नों की ज्योति ज्योति होती है तो अंधकार दूर हो जाता है। ऐसे ही दोनों जब उस मूर्छा से सचेत हुए तो उन्हें भी अपने चारों तरफ कुटुंबी जनों को चिंतित देखकर महान आश्चर्य हुआ। क्या हुआ भाई साहब, क्या हो गया, सब ठीक? एक बार हमारे साथ भी ऐसे ही हुआ था। एक कुत्ते ने काट लिया कनाट प्लेस में। हाँ, शाकाहार का वो चल रहा था, तो हम जो है लीफलेट बांट रहे थे, शाकाहारी बनो शाकाहारी बनो। लोगों से चर्चा कर रहे थे कि भाई चलो एक दिन के लिए नॉनवेज छोड़ दो, एक हफ्ते में मंगलवार को ही छोड़ दो, कभी तो छोड़ो। हमारे साथ बहुत सारे मित्र थे। अचानक से एक कुत्ते ने, वहाँ का जो गार्ड था वो हमें टोकने लगा कि भाई यहाँ लीफलेट मत बांटो। तो हम गार्ड को समझाने लगे कि भाई लीफलेट ही तो बांट रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, आपको क्या दिक्कत है। इतने में गार्ड का दोस्त था जिसको वो रोज़ रोटी खिलाता होगा, उसे लगा कि जो है ये आदमी इनके साथ, अब हम कुत्तों को बचाने के लिए तो शाकाहारी बनने के लिए लीफलेट बांट रहे थे और कुत्ते ने हमें काट लिया। फिर भी एक दो घंटे पता ही नहीं चला, अच्छे से अपने लीफलेट वगैरह बांटे, प्रोग्राम किया, फिर थोड़ा दर्द बढ़ा तो वहीं पास में हमारे मित्र ले गए राम मनोहर लोहिया अस्पताल में कि चलो जी दर्द हो रहा है, कुत्ता काटने का इंजेक्शन लगवा देते हैं। अब हम रात्रि में हम खाते नहीं थे भोजन, रात्रि भोजन का त्याग था। डॉक्टर ने पूछा ही नहीं हमसे कि भाई खाना वाना खा के आया हो नहीं, हमने तो दिन का खाया हुआ था, उसके बाद कुछ खाए तो खाली पेट उसने इंजेक्शन लगा दिया। अब एलोपैथी का इंजेक्शन है, इतना उसने बताया नहीं कि भाई कुछ खाने के बाद लगाना है। लिया ढाए इंजेक्शन ठोक दिया, जितना कुत्ता काटने से नहीं हुआ था वहीं इंजेक्शन लगा और धाड़, पता नहीं कितनी देर बेहोश रहे। फिर जितनी देर बाद होश आया, इतना पता है कि बहुत सारी भीड़ हमें घेर के खड़ी थी चारों तरफ। हम अच्छे से पलंग पे लेटे थे हॉस्पिटल के कमरे में और सब तरफ से बहुत सारे दोस्त इकट्ठे हो गए थे, बस कह रहे थे जीवित हो जाओ। तब होश आया हम कहाँ पर हैं, क्या है भाई, सब ठीक तो है। फिर ध्यान आया यार हम तो हॉस्पिटल आए थे एक इंजेक्शन लगवा लें, ये इतने सारे लोग घेर के क्यों खड़े हैं। तो वैसा ही कुछ एक ही बार हुआ है हमारे साथ, तो याद आ गया कि जब बेहोश हो जाते हैं, हो सकता है ज़्यादा देर नहीं, आधा घंटा बेहोश रहे होंगे, 15-20 मिनट। फिर डॉक्टर ने हमें डांटा कि भाई आपने बताया क्यों नहीं कि आप भूखे हो, तो पहले कुछ खिला देते। हमने कहा भाई हम रात्रि में खाते ही नहीं, तो हम क्या खाते। आपने कहा इंजेक्शन लगा रहे, लगा दो। चलो, तो ऐसा ही याद आ गया हमें भी, इनके साथ भी ऐसा ही हुआ होगा कुछ बेहोशी के बाद जब दोनों सचेत हुए कि पूर्व भव का जब स्मरण आया तो महान आश्चर्य हो गया। उस समय जय कुमार ने कहा, हे प्रिय, अच्छा क्या हुआ उनको, अपने जैसे ही वहां से आश्चर्य हुआ, पहले तो सब तरफ क्या भीड़ लगा रखी है, और तुरंत ही क्या हुआ, साथ ही साथ पूर्व भव का स्मरण हो आया एकदम से। रतिवर, प्रभावती सब याद आ गए। और क्या कहा, पूर्व भव का स्मरण, जाति स्मरण हो गया। किसको देखकर, कबूतर को देख करके। हमें तो कभी हुआ नहीं, रोज देखते हैं कबूतर हैं।
तो जाति स्मरण का मतलब क्या होता है? अवधि ज्ञान एक अलग चीज होती है और जाति स्मरण में कुछ घटनाएं पूर्व भव की याद आ जाती हैं कि मैं पिछले भव में कहाँ था, कौन था, कौन मेरी पत्नी थे, किस प्रकार से मैंने क्या क्या कार्य किए थे। कुछ कुछ घटनाएं याद आ जाती हैं। उस समय जय कुमार ने कहा, हे प्रिय, अपने पूर्व भव का वर्णन कर इन लोगों के संशय का निवारण करो। अब जय कुमार ने अपनी पत्नी सुलोचना को बुला करके कहा कि सुलोचना, मुझे मालूम है कि तुम्हें और मुझे दोनों को ही उन कबूतर को देख करके हमारे पिछले भव का स्मरण हो गया है। तो चलो, अब ये जो लोग कुटुंबी जन, परिवारी जन भीड़ लगा करके खड़े हैं कि हम क्यों बेहोश हो गए थे, तो तुम आगे बढ़ करके इन सब के संशय का निवारण करो। किसको कहा? सुलोचना को कहा। किसने कहा? जयकुमार ने कहा कि अब तुम इन सबको बताओ कि प्रभावती कौन है और रतिवर कौन है। पति की आज्ञा पाकर उस प्रिय भाषणी ने निम्न प्रकार से कहना प्रारंभ कर दिया। प्रिय भाषणी यानी अच्छे से भाषण देने वाली। उसने क्या किया? बोलना शुरू किया पति की आज्ञा से। अब ध्यान से हम सुनेंगे कि कबूतर कबूतरी का इस सुलोचना और इस जय कुमार से क्या लेना देना है। जम्बू जम्बू द्वीप के पूर्व विधेय में पुष्कलावती नाम का देश है। जम्बू द्वीप के पूर्व विधेय मतलब ध्यान आ रहा आपको? बोर्ड नहीं है आज। जम्बू द्वीप गोल जम्बू द्वीप है। दक्षिण के भाग में भरत क्षेत्र है, मध्य वाले भाग में पूर्व दिशा में पूर्व विदेह है और पश्चिम दिशा में पश्चिम विदेह। सोलह इधर सोलह इधर, बत्तीस विदेह क्षेत्र होते हैं। इस प्रकार से उस जम्मू द्वीप के पूर्व विदेह क्षेत्र में एक देश है जिसका नाम है पुष्कलावती। देश का नाम है पुष्कलावती। हैं, देश के नाम पर भी स्त्रियों के नाम रख सकते हैं। पुष्कलावती कितना सुंदर नाम है। उसमें मृणालवली नाम की एक नगरी है। किस नाम की? मृणालवली। कितने सारे नाम आते हैं प्राचीन कालों के। इन ग्रंथों से ही पढ़ पढ़ के अपन अपने देश में प्रांतों के जगहों के नाम अच्छे से अगर ऐसे ही रख लेना तो नाम का कितना प्रभाव पड़ेगा।
क्या नगरी है? पुष्कलावती नगर देश में मृणालवली नाम की नगरी है। वहां राजा सुकेत राज्य करते थे। पहले के काल में कभी वहां पे कौन रहते थे? राजा सुकेत। इसी नगरी में रति वर्मा नाम के एक सेठ रहते थे, एक वर्मा जी रहते थे। क्या नाम था उनका? रति वर्मा। सुकेत राजा का नाम था, रति वर्मा सेठ का नाम था। सारे नाम याद करने चाहिए धीरे धीरे। उनकी पत्नी का नाम था कनकश्री और पुत्र का नाम था भवदेव। कितना ज्ञान होता है पूर्वाचार्यों को, उनको भी परंपरा से इतने सारे ग्रंथों में कितने कितने नाम सब बिल्कुल सटीक याद रहते हैं और अपने को एक दिन बाद भी भूल जाते हैं। कितने सारे ग्रंथ श्रुत परंपरा से सुनने के बाद ही, और हम कहते हैं कि भाई हमारा दिमाग तो कितना तेज है, कंप्यूटर कंप्यूटर सब फेल हैं इन आचार्यों के ज्ञान के आगे। जो इन ग्रंथों को पढ़ लेता है वह वर्तमान के जो कॉमिक्स इत्यादि पढ़ते हैं ना, जो स्कूल की कॉलेजों की किताबें, तो उन्हें समझ में आ जाता है ये तो कुछ भी नहीं है। बड़े बड़े प्रोफेसर इत्यादि जो भी लिख रहे हैं, किताबें बिक रही हैं, क्योंकि सबसे बड़े प्रोफेसर तो इस काल में भगवान महावीर हैं। और वर्तमान की दृष्टि से जो प्रोफेसर ज्ञानवान सम्यक ज्ञानी समझे जाएं, तो जो मुनि महाराज आचार्य सम्यक चारित्र का पालन करने वाले, उनका ज्ञान की कोई भी सीमा नहीं है। इन ग्रंथों से हमें पता चलता है कि किस प्रकार से उनका ज्ञान कितना अधिक रहता है, कितने सारे नाम, कितने स्थान, किसने कब क्या किया, वह सब याद रहता है। उनकी पत्नी का नाम, यानी जो रति वर्मा नाम के जो सेठ जी हैं, उनकी पत्नी का क्या नाम है? कनकश्री, एवं पुत्र का नाम है भवदेव। क्या नाम है? पुत्र का नाम भवदेव और पत्नी का नाम कनकश्री। ठीक है। वहीं श्री दत्त नाम का एक वैश्य भी रहता था। व्यापारी, क्षत्रिय, वैश्य, ब्राह्मण होते हैं ना। और कौन था? एक वैश्य भी रहता था जिसका नाम था श्रीदत्त। उनकी पत्नी विमल श्री एवं पुत्री रति वेगा शीलवती थी। इतने सारे लोगों के नाम आ गए एक साथ, हम भी भूल गए। श्रीदत्त की पत्नी कौन थी? विमल श्री, और पुत्री थी रति वेगा। इसके लिए तो चार्ट बनाना पड़ेगा। एक सेठ हो गया रति वर्मा, दूसरे हो गए श्रीदत्त। श्री वर्मा की पत्नी थी कनकश्री, पुत्र था भवदेव। और श्रीदत्त की पत्नी है विमल श्री और उनकी है पुत्री रति वेगा। अच्छा, एक के लड़का है एक सेठ जी के और एक सेठ जी की लड़की है, ठीक है। एक अन्य तीसरे सेठ जी भी थे। अरे भगवान, खत्म ही नहीं हो रहे। तीसरे सेठ जी का नाम था अशोक देव। नाम बड़ा अच्छा है, हमारे पिताजी का नाम भी है तो अशोक कुमार जैन श्रीमान, है ना। तो तीसरे सेठ अशोक देव थे। उनकी पत्नी का नाम था जिन दत्ता और पुत्र का नाम था सुकांत। इनके भी एक पुत्र पुत्री थे। वे सभी धर्म साधना में ही अपना समय व्यतीत करते थे। सारे सेठ लोग क्या है, खूब धर्म इत्यादि करते थे। एक दिन भवदेव के पिता ने रतिवेगा के पिता से सगाई हेतु प्रस्ताव किया एवं उसने स्वीकार भी कर लिया। अब कहानी में ट्विस्ट आ रहा है, समझ रहे क्या आ रहा है? भवदेव के पिता ने, तीन सेठ हैं नगर में, एक दो सेठों के पास तो लड़के हैं। कहानी ऐसे समझ लें अगर नाम याद नहीं रह रहे, ठीक है। पूर्व के काल में विदेश क्षेत्र में एक देश है जहां पर तीन सेठ रहते हैं। दो सेठ जी के पास तो लड़के हैं और एक सेठ जी की लड़की है, ठीक है। तो भवदेव जो लड़का है एक सेठ का, उसके पिताजी ने अपने मित्र दूसरे सेठ जी के पास उनकी जिनकी बेटी है रति वेगा, उससे अपने पुत्र की सगाई के हेतु प्रस्ताव किया कि चलो हम दोनों समधी बन जाते हैं, दोस्त हैं, काम धंधा एक है, मेरा बेटा तुम्हारी बेटी, शादी कर लेते हैं। एवं उसने स्वीकार भी कर लिया, बात पक्की हो गई, मंगनी हो गई। भवदेव दुराचारी था। क्या था? अच्छा आदमी नहीं था। पिताजी ने करवा दिया रिश्ता, ज्यादा दांत पड़ताल नहीं करी गई, सोच लिया कि भाई ठीक होगा, लेकिन बदमाश आदमी था, दुराचारी था, इसलिए उसको कुछ लोग दुर्मुख भी कहकर पुकारते थे।
दोस्तों में चर्चा थी कि इसका कैरेक्टर, इसका चरित्र ठीक नहीं है, खाने पीने वाला है या पहले ही संबंध इत्यादि विवाह से पूर्व रखता होगा, कुछ दुराचारी है, मतलब अभी डिटेल में नहीं आया, पता चलेगा किस प्रकार से दुराचारी है। अच्छा आदमी नहीं है, धार्मिक प्रवृत्ति का नहीं है। परंतु जो रति वेगा है वह कैसी है? शीलवती है, वह धार्मिक स्वभाव की है। तो भवदेव के मित्र उसको दुर्मुख कह के बुलाते हैं, यार तुम अच्छे आदमी नहीं हो। उस समय भवदेव विदेश जा रहा था। क्या कर रहा था? काम धंधे के लिए पिताजी ने उसको विदेश भेजा। अतः कन्या के पिता ने उसके पिता से पूछा कि सगाई कब तक के लिए स्थगित रहेगी? अभी क्या होता है, फोन है, बहुत सारी चीजें हैं, ईमेल है, व्हाट्सअप है, है, फेसबुक है, या अन्य अन्य प्रकारेण हवाई जहाज हैं, ट्रेन है, बसें हैं। एक देश से दूसरे देश कोई चला भी गया, फोन पे टच में रहेगा या आ जाएगा। परंतु पहले के लोग जब विदेश जाते थे तो कोई संदेश इत्यादि की कोई पहुंचाने की गारंटी नहीं हुआ करती थी। व्यापार के लिए जाते थे, यहां से अपना माल लेकर के जाते थे, और जब सारा माल बिक जाता था या वहीं पर जाकर के कुछ व्यापार करते थे और बहुत सारा धन अर्जन करके तभी वापस लौटते थे। जैसे होता है ना कि कई बार गांव से लोग आते हैं शहरों में, छः महीने, आठ महीने, दस महीने नौकरी करते हैं, बढ़िया से सैलरी धन इकट्ठा करते हैं, फिर जब तक वह धन खत्म नहीं हो जाता है तब तक गांव से वापस लौट के नहीं आते, छुट्टी लेकर के गांव जाते हैं। और जब वो खत्म हो जाता है सारा पैसा, फिर दोबारा शहर की ओर निकलते हैं, फिर कुछ सालों तक कमाते हैं, फिर कुछ साल गांव में रहते हैं, घर में रहते हैं। बहुत बार लोग ऐसा करते हैं। तो ऐसे ही उस समय भी लोग करते थे। तो जो भवदेव था वह काम धंधे के लिए, व्यापार के लिए विदेश जा रहा था। तो लड़की के पिताजी ने, रति वेगा के पिताजी ने पूछा अपने समधी से कि भाई सगाई कर दी है आपने, पक्की कर दी है, तो कब तक लौट के आ जाएगा बेटा, शादी कब करनी है?
तब तक के लिए सगाई स्थगित रखेंगे। और पता चला तुमने भेज दिया, लौट के ही नहीं आया, वहीं कोई दूसरी मिल गई इसको, है? आया आया, नहीं आया नहीं आया, कोई चिट्ठी संदेश भेजने का तो अभी पता ही नहीं है ना, कोई उस समय सिस्टम नहीं होता होगा, है? तो भाई कब तक रोक के रखे, नहीं तो हमारी पता चला हमारी बेटी बूढ़ी हो गई, ये लौट के ही नहीं आया, है? तो कब तक के लिए सगाई स्थगित रखें? तो उन्होंने उत्तर दिया कि चलो द्वादश वर्ष की अवधि में यदि भवदेव लौट आया, अब जा रहा है पता नहीं है, साल भर में आ गया, छह महीने में आ गया, दो साल में आ गया, दस साल में आ गया, तो एग्रीमेंट कर लेते हैं अधिकतम बारह साल, ठीक है, बारह साल इंतजार करवा दो लड़की से, अभी तो छोटी है, बारह साल खींच लेगी उसकी याद में, तब तक इसकी दूसरी जगह शादी मत करना। बारह साल, द्वादश वर्ष की अवधि में यदि भवदेव लौट आया तो उसी के साथ विवाह हो जाएगा, अन्यथा आप अन्य किसी व्यक्ति से कन्या का विवाह कर देना, है ना। अभी तो खाली हम दोनों ने बात पक्की करी है, कोई फंक्शन तो किया नहीं है, कोई वरमाला डली नहीं है, कोई फेरे तो हुए नहीं है, खाली बात तय हुई है। और बिल्कुल सही बात है कि भाई इधर पक्की करी, अगले दिन बेटा जा रहा है, ये कौन सी बात होती है, है ना। तो चलो पक्की कर दी, हम अपनी बात पे रहेंगे। तो एक काम करते हैं, बारह साल अधिकतम लगा लो, पहले आ गया तो कोई बात नहीं, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, कुछ कमाऊ पूत तो बन जाए, कुछ कमा के तो लाए, योग्य तो हो, तो इसलिए व्यापार के लिए भेजना भी जरूरी है। तो ठीक है जी, एग्रीमेंट हो गया कि चलो कोई बात नहीं, बारह साल हम अपनी बेटी से इंतजार करवा लेंगे, लेकिन देख लेना अगर बारह साल तक नहीं आया तो हम कहीं दूसरी जगह शादी कर लेंगे, उसके बाद आ गया फिर आप बोलो कि ये क्या किया वो क्या किया, तो हमारी जिम्मेदारी नहीं है। धीरे धीरे द्वादश वर्ष का समय भी पूर्ण हो गया, बारह साल देखते ही देखते निकल गए, पर भवदेव नहीं लौटा। अंत में कन्या के पिता ने अपनी पुत्री का विवाह बड़े वैभव के साथ अशोक के पुत्र सुकांत के साथ कर दिया। जो तीसरे सेठ जी थे ना, अशोक देव, उनका पुत्र था सुकांत, वो, वो भी दोस्त थे उनके, कि चलो कोई बात नहीं, बारह साल बाद सुकांत के साथ उसका विवाह कर दिया। हमें एक पुरानी पिक्चर याद आ गई, किसकी थी वो? राज कपूर की थी, किसकी थी? क्यों मैडम ध्यान है? कोई वो सेना में चला जाता है, एक हीरो उसकी पत्नी होती है, खबर फैलती है वहाँ पे मर गया, और पता नहीं कोई पिक्चर थी, राजेंद्र कुमार था, दिलीप कुमार था, कौन था, बाद में वापस आ जाता है, है ना? तो हाँ देखी रोहिता जी आपने, राज कपूर था शायद, मैं कहा करूँ राम मुझे बुढ़ा मिल गया, ऐसी कुछ संगम है ना, हाँ ऐसी। तो बेचारा वो चला गया, खबर फैल गई पक्की होने के बाद कि वो तो मर गया, है ना। तो अब उसकी शादी दूसरी जगह कर दी और वो वापस लौट आया। लग रहा है ऐसे ही कुछ प्रसंग बनने वाला, फिल्मी स्टोरी बिल्कुल त्रिकोण बन गया है, क्योंकि दो लड़के हैं और एक लड़की है, ठीक है ना। गजब की फिल्मी स्टोरी आ गई है। तो थी संगम पिक्चर थी क्या ऐसी कुछ? बहुत बचपन में कभी देखी थी, सुनी सुनी सी लग रही है कि बाद में वो लौट के आ गया था जिसके साथ पहले शादी पक्की हुई थी। चलो, अंत में कन्या के पिता ने क्या किया, अपनी पुत्री का विवाह अशोक के पुत्र सुकांत के साथ कर दिया। एवं वधू रति वेगा साक्षात रति ही थी, जैसा उसका नाम था ना, बहुत सुंदर थी रति वेगा। इस विवाह के उपरांत भवदेव जब लौट करके आया, अब बारह साल बाद, तेरह चौदह साल बाद, कुछ टाइम बाद आया होगा, बट बारह साल की कंडीशन तो पूरी हो गई थी। फिर भवदेव लौट करके जिंदा वापस आ गया। कोई खबर तो दी नहीं थी, ना चिट्ठी थी, ना पत्री थी, ना कबूतर भेज करके संदेश भिजवाया था। भवदेव भाई साहब लौट करके आ गए, वही फिल्मी स्टोरी लग रहा है होने वाली। एवं जैसे ही उसने विवाह की चर्चा सुनी तो वह बहुत क्रोधित हुआ। अरे ऐसे कैसे, मेरी होने वाली पत्नी की विवाह किसी और से कैसे हो गया? अरे बारह वर्ष की बात थी तो कुछ और थोड़ा इंतजार कर लेते। क्या किया, बहुत उसको क्रोध आया। कोई बात नहीं, बैठ जाओ बेटा, उत्तम बैठ जाओ बेटा, बैठ जाओ, बैठ जाओ।
तो वह बहुत क्रोधित हुआ। उसने निश्चय किया कि उन दोनों का वध किए बिना उसे शांति नहीं मिलेगी। अब क्या किया उसने? दुराचारी तो था ही, दुष्ट था, जबकि भाई एग्रीमेंट के अनुसार शादी हुई है, तुम्हारे पिताजी ने वचन दिया था, एग्रीमेंट किया था, तो अब नहीं, ऐसे कैसे पागल हो गया वो कि मेरी होने वाली पत्नी ने दूसरे शादी कैसे कर ली, दोनों को अब तो वध करूंगा, मर्डर करूंगा, दोनों का ही कर दूंगा, और तब तक वह शांति उसे नहीं मिलेगी जब तक नहीं मार दूंगा। उसकी धमकी सुनकर उसने अनाउंस कर दिया गांव में, अपने देश में, कि मैं आ रहा हूं तुमको मारने के लिए। पहले दंगा किया होगा, लड़ाई झगड़ा किया होगा, गालियां दी होंगी और धमका दिया होगा कि जान से मार दूंगा, मेरे से शादी कर लो, दोबारा से छोड़ दो इसको। तो उसकी धमकी सुनकर सुकांत रतिवेगा को लेकर वन में अज्ञातवास हेतु चला गया कि भाई फालतू में क्यों रिस्क लो, कि चलो कहीं गायब हो जाते हैं। होता है ना कई बार डर से कि क्यों फालतू में ये हमें मारेगा, हम इसे मारेंगे, लड़ाई झगड़ा होगा। शांतिपूर्वक वे दोनों कहाँ चले गए? अज्ञातवास में कहीं जाकर के गायब होकर के जान बचा करके रहने लगे, वन, वन में जाकर रहने लगे। वहां सरोवर के किनारे शक्तिषेण नामक एक राजा ठहरा हुआ था। राजा महाराजा भी बीच बीच में पिकनिक मनाने आते हैं ना, तो सरोवर था उस वन में, तालाब था, वहां पर घूमने के लिए एक राजा आया था, शक्तिषेण नामक राजा आया था, ठहरा था। उसने राजा की शरण ले ली। किसने? रतिवेगा ने। और अब उसका जो पति है सुकांत, राजा के पास पहुंच गए। उधर दुर्मुख भी उनके पीछे पीछे चलाया। कहाँ गए दोनों, कहाँ गए दोनों, ढूंढते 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 पागलों की तरह नगर नगर जंगल जंगल भटकता भटकता। अच्छा दो लोग वो ऐसे देखे हैं क्या, तू ऐसे ऐसे पूछते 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 फोटो दिखाते दिखाते कहाँ पहुंच गया? जंगल में भी वो पहुंच गया। जब आदमी दुर्बुद्धि हो जाता है मोह के कारण से, तो वह कुछ भी करने के लिए तैयार रहता है। अकस्मात, हाँ, फिर क्या हुआ? दुर्मुख भी पीछे पीछे चलाया। परंतु जब राजा शक्तिषेण के समक्ष उसका वश ना चला, तब वह वापस लौटा है। जब देखा राजा के पास इतने सैनिक हैं, हैं, मैंने अगर यहाँ पे अकेला हूं मैं, और मैंने इन दोनों को मार दिया तलवार से या भाले किसी से भी तीर से, तो यहाँ ये मेरा हाथ की हाथ काम तमाम कर देंगे। राजा के पास बैठा है शरण में उसकी, तो डर के मारे खुद ही वापस भगाया, भग लिया कि बाद में देखता हूं तुझे। आदमी देखता है ना कि मुझसे ज़्यादा बलशाली है तो वापस आ जाता है। कमजोर के प्रति ही गुस्सा आक्रमण दिखाया जाता है। हम सबके साथ होता है नीरज जी, है ना? जो अपने से चाहे धन में कमजोर हो, शक्ति में कमजोर हो, किसी पद में, पावर में कमजोर हो, उसी पे हमारा वश चलता है। जो हमसे ज़्यादा पावरफुल है उससे हम हमेशा नीचे हो जाते हैं। कोई बड़ा अफसर है, उसके भी ऊपर अफसर है, वो उसके नीचे चिपक के बैठेगा। जो बड़ा अफसर है वो अपने नीचे वाले पर धौंस जमाएगा, बड़ा वाला भी, बड़ा वाला भी और ऊपर वाले से। तो अपने तो अफसर कौन है? भगवान महावीर हैं, सबसे बड़े वाले। तो अपन किसी से क्यों डरें? अगर कोई काम गलत किया है तब डरेंगे, नहीं तो क्यों डरें? तो वह वापस आ गया। अकस्मात राजा के यहाँ उसी दिन आकाश से चारण रिद्धिधारी मुनि का आगमन हो गया। क्या हुआ जंगल में? आकाश मार्ग से उड़ते हुए दो मुनि महाराज चारण रिद्धिधारी मुनि आ रहे थे और उन्होंने देखा कि यहाँ जंगल में राजा ने बढ़िया से इंतजाम कर रखा है। राजा ने जैसे ही देखा आकाश मार्ग से चारण रिद्धिधारी मुनि राज आ रहे हैं, उनको नमोस्तु किया। नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु, आहार जल शुद्ध है, और उनका पड़गाहन कर दिया वहीं जंगल में। लोग कहते हैं अरे मुनि महाराज का चौके की व्यवस्था करनी पड़ेगी, कैसे होगी क्या होगी। ऐसे होते पुण्यशाली जी, जहां पर भी आओ तो सही कर देंगे। हैं? श्रेयांश ने कुछ नहीं था तो गन्ने का जूस ही पिला दिया आदिनाथ भगवान को। चंदन बाला पे कुछ भी नहीं था तब भी आहार करा दिया भगवान महावीर को। हैं? तो इस प्रकार से अनेकों अनेकों उदाहरण मिलते हैं। जंगल में उस राजा ने चारण रिद्धिधारी मुनि राजाओं का पड़गाहन कर डाला कि आओ पधारो। राजा ने उनको भक्ति भाव सहित आहार दिया एवं अपने को धन्य समझा। खूब भक्ति के साथ खूब आहार दिया और बहुत धन्य हो गया। आकाश में उड़ने वाले मुनि हैं तो कोई हल्के मुल्के तो होंगे नहीं। आहार की विधि को देखकर वे दोनों दंपत्ति मन में बहुत प्रसन्न हुए। आहार दिया नहीं है उन दोनों ने, वो तो खाली वहां पर आ गए थे कि हमें कोई मारने आया, हमें बचा लो। उन्होंने जब राजा को आहार देते हुए देखा कि किस प्रकार से मुनि महाराजों को, दिगंबर मुनि महाराज नग्न है, पीछे कमंडल है, बस आकाश मार्ग से आ रहे हैं, उनको आहार देख करके ही अनुमोदना कर डाली। देखिएगा कितना जबरदस्त प्रसंग आ रहा है। आहार की विधि देखकर वे दोनों दंपत्ति मन ही मन बहुत प्रसन्न हुए एवं द्वादश भावनाओं का आराधन चिंतन करते हुए वहीं रहने लगे। आहार देखा और बारह भावनाएं कौन कौन सी हैं? क्यों भैया जी, बारह भावनाएं। राजा राणा छत्रपति हाथिन के अवसार, मरना सबको एक दिन अपनी अपनी बार। कौन कौन सी भावनाएं हैं? अशरण भावना, संसार भावना, एकत्व भावना, रत्नत्रय है, संसार भावना, बोधि दुर्लभ भावना, ये सारी भावनाओं का चिंतन करते हुए उन मुनि महाराज के दर्शन के बाद अपना जीवन पर्यंत तक वहीं जंगल में दोनों शांति से रहने लगे। तत्पश्चात एक दिन जब राजा तो परमानेंट वहां रहा नहीं है ना, वे दोनों वहीं अपना आश्रय बना करके, जो राजा ने कुटिया वगैरह बनाई थी अपने जंगल के, अपने क्षणिक विश्राम के लिए जहां पर आहार दिया था, जिस जगह चारण रिद्धिधारी मुनि महाराजा का आहार हुआ था, उस जगह को धन्य करके वह दोनों दंपत्ति वहीं रहने लगे। तत्पश्चात भवदेव ने एक दिन अवसर पाकर धोखे से उस दंपत्ति को अग्नि में जला करके मार डाला। अब राजा हमेशा तो वहां रहा नहीं, फिर दोबारा मौका देख करके आ गया, कभी क्या पता वहीं मिलेंगे। उसे जैसे ही पता चला अब राजा वहां रह नहीं रहा है, तो फिर सेना वेना के साथ में भीड़ इकट्ठी करके गया वो, या अकेला गया होगा, धोखे से उनका घर जला डाला। दोनों दंपत्ति क्या हुआ, मृत्यु को प्राप्त हो गए। परंतु राजा के अनुचर अभी भी वहीं रह रहे होंगे कि भाई इतने उचित स्थान है, राजा वहां आता जाता रहता है, तो उस स्थान पे राजा के सैनिक सेवक वहां पर विद्यमान होंगे, उनको पता चल गया या बाद में पता चला होगा। तो अनुचरों ने भवदेव जिसने आग लगाई थी उसको भी बंदी बना लिया और उसको राजा ने प्राण दंड दे दिया। खुद भी नहीं बचता है आदमी, सोचता है ना मैं इनको मार दूंगा, या तो पंद्रह बीस पचास साल के लिए जेल में चला जाता है, या वहीं की वहीं सामने वाले ही मार देता है, और लोग मार देते हैं। आक्रोश क्रोध बहुत बुरी चीज है। कहाँ तो बारह साल मेहनत कर करके आया और एक स्त्री के चक्कर, अरे भाई एग्रीमेंट से शादी हो गई, ये क्या बात है।
शादी तो हुई नहीं थी, खाली बात ही तो हुई थी कि हाँ भाई, और उसी समय ये बात तय हो गई थी कि भाई बारह साल तक आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो कहीं कर देना। खुद भी मरा और उन दोनों को भी मार दिया। तो देखिए किस प्रकार से यह जीव दुर्भावना से ग्रसित होकर के कितने बड़े-बड़े अपकार के कार्य कर दिया करता है। ऐसे कार्यों की पुनरावृत्ति न हो पाए। और ये घटना किसकी चल रही है? वह सुलोचना नाम की स्त्री उन कबूतरों को देखने के बाद में बाकी लोगों को अपने पूर्व भव की कथा सुना रही है। तो कहीं ना कहीं इन लोगों से संबंधित वह कथा हो सकती है। या तो भवदेव से संबंधित होगी, रतिवेगा से, या तीसरे कौन है, सुकांत से। तो कहीं ना कहीं संबंध रहा होगा। अभी देखते हैं, कल के स्वाध्याय में हम जानेंगे कि सुलोचना और जय कुमार से उन कबूतरों का क्या संबंध है और इन तीन सेठ जी उनके पुत्र पुत्रियों से क्या संबंध है। आपकी कक्षा का समय हो रहा है। जय बोलिए भगवान महावीर स्वामी की जय, बोलिए शुभचंद्र जी महाराज की। इस युग के प्रथमाचार्य श्री चारित्र चक्रवर्ती आचार्य भगवान श्री शांति सागर जी महान मुनिराज की। सभी को सादर जय जिनेन्द्र, जय दू जिणंदो।